Hello everyone, welcome to my channel. तो आज की इस वीडियो में हम यहाँ पर डिजाइनर अमरेला फ्रॉक सिलना सिखाएंगे। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। तो यहाँ पर मैंने एक पट्टी तैयार करी है, इसकी चौड़ाई दो इंच है और लंबाई नौ इंच है। तो अब हम यहाँ पर क्या करेंगे, इस पट्टी में कुछ इस तरह की लेस लगाएंगे, ठीक है। तो लेस को हमें कुछ इस तरह से रख लेना है और रखने के बाद हम यहाँ पर सिलाई लगाएंगे। और दोस्तों पिछली वीडियो में मैंने इसकी कटिंग करी थी, तो अगर आप लोगों ने कटिंग की वीडियो नहीं देखी है तो आप लोग कटिंग की वीडियो भी जरूर देखें। नीचे की तरफ हम यहाँ पर क्या करेंगे, कुछ इस तरह से गुलाई करेंगे और इसी निशान के ऊपर हम यहाँ पर लेस को रखेंगे, ठीक है। और रखने के बाद हमें सिलाई लगानी है। तो पूरी लेस को हम कुछ इस तरह से सिल लेते हैं। तो यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं हमने लेस को सिल लिया है और यहाँ पर भी इस तरह से कटिंग कर देंगे। तो इस तरह से मैंने पट्टी तैयार करी है। अब हम यहाँ पर आगे वाले पल्ले को लेंगे और इसमें हम सीधी तरफ से निशान लगाएंगे। फिर हम यहाँ पर क्या करेंगे, इस पट्टी को कुछ इस तरह से रखेंगे, ठीक है, बीच सेंटर पर। और रखने के बाद हमें सिलाई लगानी है। तो आप लोग देख सकते हैं कि हम किस तरह से सिलाई को लगाती हूँ। और दोस्तों प्लीज़ इस वीडियो को लाइक भी कर देना, क्योंकि आप लोग लाइक करना भूल जाते हो, तो प्लीज़ इस वीडियो को ज़रूर लाइक कर देना। तो हमने यहाँ पर कुछ इस तरह से पट्टी को तैयार किया है, ठीक है। अब हम यहाँ पर पल्ले को उल्टा रखेंगे और यहाँ पर मैंने ब्लैक कलर की और ये भी पट्टी ली है, तो इस पट्टी को हम यहाँ पर रखेंगे, ठीक है, गले के ऊपर। और रखने के बाद हमें यहाँ पर सिलाई लगा देनी है। बची हुई पट्टी की कटिंग करेंगे और इसमें हमें छोटे-छोटे कट लगा देना है। फिर हम यहाँ पर इस पट्टी को सीधी तरफ से फोल्ड करेंगे और फोल्ड करके हमें बिल्कुल किनारे पर सिलाई लगा देनी है। तो यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं मैंने कुछ इस तरह से गले में पट्टी को सिल लिया है, ठीक है। तो इसको सीधा ही रखेंगे और यहाँ पर मैंने घेर को लिया है। तो यहाँ पर जो मैंने बीच सेंटर पर कट लगाए हैं, तो इन दोनों कट को मिलाकर रखेंगे और रखने के बाद हमें यहाँ पर आधा इंच का मार्जिन छोड़ के इस तरह से सिलाई लगा देनी है। तो यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं मैंने कुछ इस तरह से घेर को भी सिल लिया है। इसमें हम क्या करेंगे, एक दाब सिलाई लगा देंगे, ठीक है, सीधी तरफ से। तो यहाँ पर देखिए मैंने कुछ इस तरह से दाब सिलाई को भी लगा दिया है। यहाँ पर इसको सीधा ही रखेंगे और यहाँ पर हमें तीन इंच चौड़ी पट्टी लेनी है। तो इस पट्टी को हम यहाँ पर रखेंगे, ठीक है। बीच सेंटर पर हमें सीधी तरफ से इस पट्टी को रख लेना है और रखने के बाद हम यहाँ पर क्या करेंगे, सिलाई लगा देंगे कुछ इस तरह से।
और यहाँ पर मैंने कुछ इस तरह की डोरी बनाई है ब्लैक कलर की। तो इस डोरी को हम यहाँ पर रखेंगे और पट्टी को फोल्ड करेंगे और फोल्ड करके हमें सिलाई लगानी है। तो यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं कि हम किस तरह से डोरी को यहाँ पर रख के सिलाई लगाती हूँ। यहाँ पर साइड में भी सिलाई लगा देंगे जिससे जो हमारी डोरी है वो निकलेगी नहीं। तो यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं मैंने कुछ इस तरह से आगे की तरफ पट्टी को सिला है, ठीक है। डिजाइन में हमारी यहाँ पर फ्रॉक बनेगी। तो इसी तरीके से हम यहाँ पर भी पट्टी को सिलेंगे। तो यहाँ पर मैंने दोनों तरफ से पट्टी को सिल लिया है। यहाँ पर हमें इस तरह से नॉट लगा देनी है। तो इस तरह से हमारी डिजाइन आएगी और यहाँ पर हम इसको सीधा ही रखेंगे। और यहाँ पर मैंने दूसरे पल्ले में भी पल्ले को सिला है और इसमें मैंने ब्लैक कलर की गले में पट्टी सिली है। तो इसकी सीधी साइड नीचे की तरफ रखेंगे और यहाँ पर शोल्डर सिलेंगे। तो यहाँ पर मैंने दोनों तरफ से शोल्डर को भी सिल लिया है। अब हम यहाँ पर क्या करेंगे, फ्रॉक की फिटिंग करेंगे। तो जहाँ पर हमारा निशान लगा है उसी निशान के ऊपर हम यहाँ पर सिलाई लगा लेते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर मैंने सिलाई लगा दी है, इसमें हमें डबल सिलाई को भी लगा देना है और इसी तरीके से दूसरी तरफ भी फिटिंग करेंगे। तो यहाँ पर मैंने दूसरी तरफ भी फिटिंग कर दी है, ठीक है। अब हम यहाँ पर बाजू से लेंगे। तो बाजू हमारी फ्रिल वाली है। तो पहले हम यहाँ पर क्या करेंगे, इसको नीचे से फोल्ड करके सिलाई लगा देंगे। एक बार फोल्ड करके सिलाई लगाएंगे। फिर हम यहाँ पर क्या करेंगे, इसको दोबारा से फोल्ड करेंगे और दोबारा से फोल्ड करके सिलाई लगा देंगे कुछ इस तरह से। तो यहाँ पर देखिए मैंने सिलाई को लगा दिया है, ठीक है। अब हम यहाँ पर क्या करेंगे, बाजू को लेंगे और इसको फोल्ड करेंगे। इसमें हमें बीच सेंटर पर कट लगा देना है। और यहाँ पर मैंने फ्रिल को लिया है तो इसमें भी हमारा कट है, तो दोनों कट को मिलाकर रखेंगे और यहाँ पर आधा इंच का मार्जिन छोड़ के एक सीधी सिलाई लगा देंगे। तो यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं हमने बाजू में फ्रिल को सिल लिया है। तो इसको हम यहाँ पर बीच सेंटर पर निशान लगाएंगे। और यहाँ पर मैंने तीन इंच चौड़ी पट्टी ली है, तो इस पट्टी को हम यहाँ पर रखेंगे और रखने के बाद हमें सिलाई लगानी है। तो जहाँ पर हमने निशान लगाया है वहीं तक हम यहाँ पर पट्टी को सिलेंगे और यहाँ पर इसको फोल्ड करके ही हमें सिलाई लगानी है।
और यहाँ पर मैंने डोरी को लिया है तो डोरी को हम यहाँ पर रखेंगे और पट्टी को फोल्ड करेंगे और फिर सिलाई लगा देंगे। यहाँ पर क्या करेंगे, साइड में भी सिलाई लगा देंगे जिससे जो हमारी डोरी है वो निकलेगी नहीं। तो यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं मैंने एक तरफ से कुछ तरह से पट्टी को सिला है। इसी तरीके से यहाँ पर भी पट्टी को सिलेंगे। तो यहाँ पर मैंने दूसरी तरफ भी पट्टी को सिल लिया है। यहाँ पर इसको डोरी को कुछ तरह से बांध देंगे, ठीक है। तो हमारी बाजू भी डिजाइन वाली बन चुकी है। तो इसको हम क्या करेंगे, फ्रॉक में सिलेंगे। तो फ्रॉक को हमने यहाँ पर इस तरह से रखा है और बाजू में जो हमारा कट है वो शोल्डर के बीचों बीच रखेंगे। तो इस तरह से नाप लेते हैं और नापने के बाद हमें यहाँ पर सिलाई लगानी है। आधा इंच का मार्जिन छोड़ते हुए हम यहाँ पर बाजू को सिलेंगे। तो यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं मैंने सिलाई को लगा दिया है। इसमें हमें डबल सिलाई लगा देनी है और डबल सिलाई लगाने के बाद हम यहाँ पर क्या करेंगे, बाजू की फिटिंग करेंगे। तो जहाँ पर हमारा निशान लगा है उसी निशान के ऊपर हम यहाँ पर सिलाई लगा लेते हैं। यहाँ पर भी हमें डबल सिलाई लगानी है। तो यहाँ पर मैंने एक बाजू को सिल लिया है, इसी तरीके से दूसरी बाजू सिलेंगे। तो यहाँ पर मैंने दूसरी बाजू को भी सिल लिया है। अब हम यहाँ पर क्या करेंगे, नीचे से फोल्ड करके सिलाई लगाएंगे। तो पहले हम यहाँ पर एक बार फोल्ड करके कुछ इस तरह से सिलाई लगा लेते हैं। और उसके बाद में हम यहाँ पर इसको दोबारा से फोल्ड करेंगे और दोबारा से फोल्ड करके सिलाई लगाएंगे। तो देखिए इस तरह से मैंने पूरे घेर में सिलाई को लगा दिया है। आप चाहें तो यहाँ पर पीको भी करा सकती हैं। तो इस तरह से हमारी जो डिजाइनर फ्रॉक है वो सिलकर तैयार हो गई है। इसमें मैंने देखिए बीच में बटन भी लगाए हैं। तो उम्मीद करती हूँ कि ये वीडियो आपको ज़रूर पसंद आई होगी। पसंद आई है तो लाइक से सब्सक्राइब करना ना भूलें और बेल आइकन को भी दबा दें, जिससे जो हमारी आने वाली वीडियो है वो आप लोग को सबसे पहले मिलेगी। तो मैं मिलती हूँ अगली वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय। आखिर तक वीडियो देखने के लिए thank you.